Hello friends, welcome to SSC maker. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जनरल अवेयरनेस के इंपॉर्टेंट टॉप ट्वेंटी एमसीक्यू डिटेल में डिस्कस करेंगे। यह जनरल अवेयरनेस की सीरीज़ का Part-163 है, जो कि आपके आने वाले railway NTPC, group D, SSC CGL, CHSL, MTS bank और ऑल एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है। ये क्वेश्चन हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं और बार बार रिपीट होते हैं। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। उससे पहले दोस्तों आज का थॉट जान लेते हैं। आज का थॉट है, those who are free of resentful thoughts surely find peace. दोस्तों इसका मतलब यह है कि जो क्रोधपूर्ण विचारों से मुक्त होते हैं वो निश्चित रूप से मन की शांति पा लेते हैं। तो चलिए चलते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, वॉशिंग सोडा का इस्तेमाल किस में किया जा सकता है? तो दोस्तों वह होता है कठोर जल को नरम करने के लिए, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के सॉल्यूशन का सामान्य नाम क्या है? तो दोस्तों वह होता है नींबू पानी। दोस्तों कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है, जिसको हम दर्शाते हैं सी ए ओ एच टू से, ठीक है, इसका सामान्य नाम होता है लाइम वाटर। और नींबू के रस के समान हल्के पारदर्शी यानी कुछ सफ़ेदी युक्त होने के कारण ये जो है नींबू पानी या लाइम वाटर के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो SSC MAKER को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चौक का रासायनिक नाम क्या है? केमिकल नेम बताना है। तो दोस्तों वह होता है कैल्शियम कार्बोनेट। दोस्तों कैल्शियम जो कार्बोनेट है, चौक का रासायनिक नाम, इसका जो फॉर्मूला होता है क्या होता है बताइए? तो दोस्तों वह होता है सी ए सी ओ थ्री। दोस्तों फर्स्ट इसमें दिया हुआ है कैल्शियम सल्फेट, इसे हम किससे दर्शाते हैं बताइए? तो दोस्तों वह फॉर्मूला है C A S O four. Next है इसमें कैल्शियम नाइट्रेट, जो कि है C A N O three two. Last है इसमें कैल्शियम फॉस्फाइड, जो कि होता है दोस्तों C A three P O four two, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वह कौन सा मूल तत्व है जो सभी जैविक यौगिक में उपस्थित होता है? तो दोस्तों वह कहलाता है कार्बन। दोस्तों कार्बन जो है प्रकृति में ऐसा तत्व है जो सभी जंतुओं, वनस्पतियों अथवा जैविक यौगिकों में पाया जाता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये जो है सभी प्रकार के जैव प्रोटीनों एवं कार्बोहाइड्रेटों की संरचना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और कार्बन में जो है स्वयं के परमाणुओं से भी श्रृंखलाबद्ध रूप से जुड़ने की क्षमता जो है विद्यमान होती है, जिसमें जो है ये एकल बंध, द्विबंध और त्रिबंध, ठीक है, इन सब युक्त जो है सहसंयोजक बंध बनाकर स्वयं के परमाणुओं से जुड़ता है। दोस्तों यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कार्बन की, इसका जो फॉर्मूला है वो क्या है बताइए?
तो दोस्तों वह है सी और जो परमाणु संख्या है वह है सिक्स। फर्स्ट इसमें दिया हुआ है दोस्तों ऑक्सीजन जो कि होता है ओ। नेक्स्ट है हाइड्रोजन जिसे हम दर्शाते हैं एच से और इसका जो परमाणु संख्या होती है वह होती है वन। इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसकी खोज कब हुई थी और किसने की थी। तो दोस्तों जो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन की खोज हुई थी 1766 में, जो कि की थी हेनरी कैवेंडिश ने, याद रखिएगा। नेक्स्ट दोस्तों इसमें दिया हुआ है फॉस्फोरस, इसको हम दर्शाते हैं दोस्तों पी से और जो इसका परमाणु संख्या है वह है 15। याद रखिएगा सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? तो दोस्तों वह है पानी ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का एक यौगिक है। दोस्तों पानी जो है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन इसका एक यौगिक है जिसमें हाइड्रोजन के दो भाग तथा ऑक्सीजन का एक भाग संयुक्त रहता है और इसका जो फॉर्मूला होता है दोस्तों वह होता है एच टू ओ। आप सभी जानते होंगे। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी जल स्रोत का स्वास्थ्य निर्धारित करने के लिए क्या मापा जा सकता है? तो दोस्तों उसमें मापा जाता है उसमें घुली ऑक्सीजन, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना को किसने परिभाषित किया था? तो दोस्तों उनका नाम है आर्थर टैंसले, याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प ग्रीन हाउस गैस नहीं है? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है ऑक्सीजन। दोस्तों सूर्य की उष्मा से गर्म होने के बाद जब पृथ्वी ठंडी होने लगती है तब उष्मा जो है पृथ्वी से बाहर विसरित होती है, लेकिन carbon dioxide, chlorofluorocarbon, nitrous oxide, जल वाष्प और जो मीथेन और इसके अलावा जो अन्य ऊष्मारोधी गैसें होती हैं इस ऊष्मा का कुछ भाग अवशोषित कर लेती हैं और जो शेष बची हुई ऊष्मा होती है उसको पुनः जो है धरातल पर वापस कर देती है, जिससे वायुमंडल के निचले भाग में अतिरिक्त ऊष्मा एकत्रित हो जाती है। और दोस्तों ये जो है कार्बन डाइऑक्साइड जिसको हम दर्शाते हैं किससे, बताइए। तो दोस्तों इसे हम दर्शाते हैं सी ओ टू से। नेक्स्ट इसमें दिया हुआ है मीथेन जो कि है सी एच फोर, ठीक है, सी एच फोर से दर्शाया जाता है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन आप सभी जानते हैं सी एफ सी है, ठीक है। ऑक्सीजन है दोस्तों इसमें ओ और इसका जो परमाणु संख्या होती है दोस्तों वह होती है एट, ठीक है। दोस्तों ये जो तीनों गैसें हैं कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये जो है दोस्तों क्या है, ग्रीन हाउस गैस कहलाती हैं और इनके कारण जो है वायुमंडल के औसत ताप में वृद्धि को वैश्वीकरण ताप अथवा ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं।
इसके अलावा दोस्तों जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन, फॉस्फाइन, क्रिप्टन, नाइट्रोन नाइट्रोजन, ये जो गैसें होती हैं ग्रीन हाउस गैसें नहीं हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्लोबल वार्मिंग से निपटने का उपाय नहीं होता? तो दोस्तों वह है खाना पकाने के लिए ईंधन के रूप में लकड़ी का उपयोग। दोस्तों खाना पकाने के लिए ईंधन के रूप में लकड़ी का जो उपयोग करना है ग्लोबल वार्मिंग से निपटने का उपाय नहीं है। जबकि दोस्तों इसके अलावा जीवाश्म ईंधन का कम उपयोग, सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा का अधिक उपयोग, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों जो वनीकरण है ये ग्लोबल वार्मिंग से निपटने का उपाय है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया कार्बन डाइऑक्साइड के वातावरण को हटाती है? तो दोस्तों वह है प्रकाश संश्लेषण यानी फोटोसिंथेसिस, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस शहर में सोने का मूल्य निर्धारित किया जाता है? तो दोस्तों वह है लंदन। दोस्तों लंदन में जो है कई दशकों से सोने का भाव दिन में दो बार तय हो, होते आए हैं, जिसके आधार पर ही जो है वैश्विक बाजारों में सोने की कीमतें भी तय होती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक पेड़ की शाखा पर बैठे एक बंदर का अचानक ज़मीन की ओर नीचे डैश का एक उदाहरण है, बताइए दोस्तों किसका है वह? तो वह है ऊर्जा संरक्षण के नियम का। दोस्तों जब कोई वस्तु विरामावस्था से गिरती है तो उसकी गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है और एक पेड़ की शाखा पर बैठे बंदर का अचानक ज़मीन की ओर गिरना ऊर्जा संरक्षण के नियम का उदाहरण है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा समूह से संबंध नहीं है? तो दोस्तों वह है स्क्रीन। दोस्तों जी, कलर्स, सोनी, ये सब जो है तीनों ही मनोरंजन प्रदाता चैनल है, जबकि दोस्तों स्क्रीन जो है इस समूह से संबंध नहीं है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्लस नाइन्टी वन किस राष्ट्र की कंट्री कॉलिंग कोड है? दोस्तों आप सभी जानते होंगे वह है भारत का। दोस्तों प्लस नाइन्टी वन जो है भारत की कंट्री कॉलिंग कोड है। इसके अलावा दोस्तों कनाडा, अमेरिका और चीन जो है इनका जो कॉलिंग कोड है, कंट्री कॉलिंग कोड, वह है दोस्तों प्लस वन। और दोस्तों चीन का जो कंट्री कॉलिंग कोड है वह क्या है बताइए? तो दोस्तों चीन का है प्लस एटी सिक्स, ठीक है, कनाडा और अमेरिका का है प्लस वन, याद रखिएगा। और दोस्तों ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए SSC MAKER को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का बाल सर्जन किसे कहा जाता है? तो दोस्तों वह कहलाते हैं अकृत प्रण जसवाल। दोस्तों एक आठ वर्षीय लकड़ी सॉरी जो लड़की है बुरी तरह जल गई थी, जिसकी उंगलियों का ऑपरेशन जो है सफलतापूर्वक जून 2015 में अकृत प्रण जो जसवाल थे उनको मात्र सात वर्ष का था उन्होंने किया था, जिसे उस जो है बाल सर्जन कहकर पुकारा गया। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अंतर सरकारी संगठन का नाम बताएं जो अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देता है। तो दोस्तों वह है यूएन। दोस्तों यूएन जो कि है संयुक्त राष्ट्र, एक अंतर सरकारी संगठन है जिसका कार्य जो है अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देना है। दोस्तों इसके अलावा इसमें दिया हुआ है नाटो जो कि एक सैन्य संगठन है। याद रखिएगा। W H O I G O क्या होता है दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अनंत पई द्वारा शुरू की गई भारत की प्रसिद्ध हास्य श्रृंखला को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों वह कहलाती है अमर चित्र कथा। ठीक है दोस्तों, जो अनंत पई है जिनका कार्यकाल था 1929 से लेकर 2011 तक, दोस्तों ये अंकल पई के नाम से मशहूर थे और ये भारतीय शिक्षा शास्त्री और भारतीय कॉमिक्स के अग्रणी थे। दोस्तों वे दो हास्य पुस्तक श्रृंखलाओं के लिए जाने जाते हैं। पहली थी अमर चित्र कथा, जिसमें जो है परंपरागत भारतीय लोक कथाओं, पौराणिक कहानियों और ऐतिहासिक पात्रों की जीवनी शामिल है, और दूसरी थी टिंकल, जो बच्चों का एक संकलन है और अंकल पई को जो है भारत का वॉल्ट डिज्नी भी कहते हैं। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, साहित्य अकेडमी मुख्य रूप से इसे प्रोत्साहन देने के लिए समर्पित है। बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है साहित्य से। दोस्तों भारत के राष्ट्रीय साहित्य संस्थान साहित्य अकेडमी, इसकी जो स्थापना है दोस्तों वह हुई थी 1954 में और ये संस्थान जो है विश्व भर में भारतीय साहित्य के प्रसार के लिए प्रसिद्ध है और इसने जो है दोस्तों अंग्रेजी सहित 24 भारतीय भाषाओं को मान्यता प्रदान की हुई है। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दरी भाषा जो फारसी का एक रूप है वह निम्नलिखित में से किस देश की अधिकृत भाषा है? तो दोस्तों वह है अफगानिस्तान की। दोस्तों दरी या दरी फारसी जो है अफगानिस्तान में बोली जाने वाली आधुनिक फारसी का एक रूप है और पश्तो के साथ साथ जो है ये अफगानिस्तान, ठीक है, की दो संवैधानिक राजभाषाओं में से एक है। दोस्तों ये जो है अफगानिस्तान के लगभग 50% लोगों की मातृभाषा है और उस देश की सबसे अधिक बोले जाने वाली भी भाषा है। याद रखिएगा। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है अफगानिस्तान की, तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जान लेते हैं इससे रिलेटेड। अफगानिस्तान की जो कैपिटल है उसका नाम क्या है बताइए?
तो दोस्तों वह है काबुल, ठीक है। प्रेसिडेंट है यहाँ के अशरफ गनी अहमद सई, ठीक है। राजभाषा मैंने आपको बताई दी है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस प्रीमियम घड़ी निर्माता ने एक स्मार्ट लग्जरी घड़ी बनाने के लिए क्या किया था, गूगल के साथ सहयोग किया था? दोस्तों उसको करेक्ट कर लीजिएगा, मिस्टेक हो गया है। तो दोस्तों वह था टैग ह्यूअर। दोस्तों टैग ह्यूअर जो है प्रीमियम घड़ी निर्माता कंपनी ने विश्व की सबसे स्मार्ट घड़ी यानी वर्ल्ड्स स्मार्टेस्ट लग्जरी वॉच बनाने हेतु गूगल के साथ करार किया था और इसकी जो शुरुआती कीमत थी दोस्तों वह थी 1500 अमेरिकी डॉलर, याद रखिएगा। तो दोस्तों ये थी जनरल अवेयरनेस के important top 20 MCQ most important questions. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटिव ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और SSC MAKER को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच दोस्तों।